हेलो फेंड नमस्कार मैं दिने शर्मा आज आपको लगू पारसरी के इसलोक नंबर 6 की व्याख्या बताए जाएगा जिसमें त्रिकोण, फल प्रद और त्रिजडाय पती को पाप प्रद माना है पाप वाला माना है लगू पारसरी जोति सीखने वालों के लिए वर्दान ए छोटी सी बुकलेट जिसमें 42 इसलोक हैं अब आपको लगेगा कि यहाँ मैंने तो 6 इनमर इसलोक से क्यों चालू कर दिया देगे 1 से 6 इसलोक तक में तो पहले इसलोक में तो मा सरस्वति की वंदना के बारे में जिक् लगू पारसरी के जो लेखक थे पंडित मुकूल वलब जी उन्होंने 42 स्लोक में यह लगू पारसरी लिखा और जोतिस सीखने वालों के लिए बहुत ही वर्दान है किताब बिना लगू पारसरी के ग्रहों का सुब और असुब आप नहीं समझ पाऊगा ग्रहों की ताकत वीडियो सिर्फ एस्ट्रोजी से से जो सीखने वाले उन लोगों के लिए जो आम जन जो है उनको साथ समझ मनी आए पाएगा तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना वीडियो लंबा हो सकता है टाइम की कोई लिमेट नहीं है सिर्फ जोतिस से प्यार करने वाले जोतिस सी नहीं दीखने वाले लोगों के लिए वीडियो भही तो तो दूसरी समझ में बोला है कि जो होरा सास्त्र है यह यह रिशी पारसर का होरा सास्त्र का यर्था मति अनुसरान करके हम देवयक्यों की प्रसं़ता के लिए नच्छत्रों के फल को प्रकट करने वाले उड़ुदाय प्रदीप नामा प्रसित लगू पारसरी ग्रेंद को करते हैं ठीक है इसमें बोला कि भई यह जो रसी पारसर के सिद्दान को इन्होंने पूरा बताया है यह दूसरा इसलोक हो गया और तीसरा जो इसलोक हो गया है तीसरे इसलोक मे जिस नचतर में होता है और नचतर दसा ठीक है इस ग्रंथा नुसार फल कहने में विंशोत्री दसा को ग्रण करेंगे अश्टोस्तरी दसा को नहीं लेंगे तो यह जो लेखा के लगू पारसरी के मुकुंद देव जी है वो कहते है बैजा देखो हम मैं क्यों लगू पारसर तक त्रिकोण क्या है सुव क्या ग्राय क्या इस्थ इन सब का डीटेल आप दूसरे ग्राय दूसरे जो जात्वान लिखें लिखें जिए गर्ख आचारेदी होने और किसे सीख लुआ जातक परजात परड़ो वरा मीरी की टाइब हो पड़ लो वह मैं बताऊंगा वह अच्छा होगा बुरा होगा कैसा क्या होगा अस्थ होगा या जो है नीज का होगा कौन सी मित राशी सत्रुराशी इस विश्वें मैं नहीं बताऊंगा तिक है था कोथे इस लोक में लिख दिया और इसवेथ यृझन गृप ज्द करे दिया कि ग्रहूं के द्रस्टी मतनी और रू मतने चेंदेरं। पहली साथवी, चौथी, आटवी, गुरू की तीन द्रश्टी होती है, साथवी, पाचवी, नौवी, सनी की तीन द्रश्टी होती है, तीसरी, साथवी और दसवी, ये विशेशता बता है, ठीक है, इसके बाद सीधे छटे नंबर की स्लोक में आ गए, और ये छटा नंबर का स्लोग है सर्वे त्रिकॉन नेता रोग रहो सुभू फल फ्रदा 75 तराई आनाम यदी पाप फल फ्रदा कहता है कोई भी ग्रह यदि त्रिकॉन एक पांज नो का स्वामी हो तो सुर्प लायक होता है तथा यदित्रिकोन, यदित्रिष्डा है, तीन छे का स्वामी हो, तो पाप फल तयक होता है, देखो इस लोग छोटा था है, लेकिन इसे बहुत सारी बातें चुपी है, ठीक है, अब इसका, हम देखेंगे तो छे पन्ने की डिटेल लिखा है, मेजर खोदने, ठीक है, तो मै कैसे समझोगे, यार ऐसी तो समझना बहुत मुश्किल है, पहले बोलता है कि सुप्ग्रह जान लो, ठीक है, सुप्ग्रह कुन से होते हैं, सुप्ग्रह होते हैं, सुप्ग्रह कुन से होते हैं, सुप्ग्रह कुन से होते हैं, सुप्ग्रह कुन से होते हैं, चंद्रमा, को जाता है वो खराब हो जाता है बुद्ध जिस के साथ रहता है बुद्ध मानदा है तो बुद्ध को भी उन्हों ने पाप ग्रह मान लिया है लिए भुत और प्रायुटा द्रृण बेधि गृत बुद्ध बहुत पीडित है तो सूब गर्यकों से चंद्रमा बुद्ध गुरू सुक्र और चंद्र बुद्र सूब रसुब दोन हो सकते हैं शूरि मंगल सनी राहु के तुई पाप ग्रह इसमें सूरी जो होता है निक रूर ग्रह होता पापी नहीं होता है तो यह बात का ध्यान रहे आपको अब हम यहां से ग्रहों को समझते हैं ठीक है बोलता है कि सर्वे त्रिकॉन नाथे ग्रह सुख्पल प्रदा सब त्रिकॉन कौन कोन से यहां त्रिकॉन आपको ऐसे निसान लगा लगा के बताना पड़ेगा देखो यहां पे गुरु त्रिकोण है और सूरी त्रिकोण है और लगन भी त्रिकोण कहलाई जाती है ठीक है लगन को केंदर भी बोलते हैं त्रिकोण भी बोलते हैं तो यह लगन जो होती है न सबसे कमजोर त्रिकोण होती है इसके बाद स यह रहा ils सामी आप चलो में और हैं इसमें पेहले बोला कि वीडियो लंबा हो सकता है त्टीक, इस विरसम लगन की कुंडली में सनी जो है, त्रिकॉन होकर सुग है, लेकिन केंड्र का मालिक है, ठीक है, और यहाँ पर बुध जो है त्रिकॉन है, और सुक्र जो है, अब बोलोगे साहब, क्या बतारे रहे और तो, ये तो सनी जो है, इसका केंड्र में भी चला ग लगता इसके पहले वाले वीडियो में ने बताया था कि केंद्र का दोस्त कैसे लगता है वह इस लोग नंबर 11 वारा था आगे उसका भी मैं डिटल बता हुआ तो केंद्र सबसे सुब रहा हो गया है आप बोलोगे साफ सनी आपने बताया थे कि सनी तो पापी रहा है और मेरे चाहे सनी हो मंगल हो सूर्य हो गुरु है यदि सनी हो गया तो सुब हो गया और यदि गुरु हो तो और सुब हो गया सुब हो गया तो यहां पर सनी सुब हो गया योगकारी हो गया जब मैं बोलता हूँ सुब तो योगकारी हो गया और बुद्ध क्या हो गया ये भी योग कारी हो गया ठीक है लेकिन बुद की क्रावसी तो मारकेस हैं कि मловते निभर नुपर्ण से ठीक धीक है ना समझ भोलते हैं आ इघर ना उढ़ती तो यह समझ दोंग का आप मैं अब दूसरा स्विलोक में कहता है कि अम में बढ़λι ऑने ठीकौंड समझ 50 billion प्र पिर फिर सनी आगे साब यहां पर फिर आगे सनी यहां पर आगया सुभ हो गया और सुक्र यहां पर आगया सुभ हो गया और बुद्ध यहां आगया सुभ हो गया ठीक बें नियम तो है सुबका लेकिं बुध का एक त्रकोड यहां पे भी है, बुध को भी केंद्र का दौस लगता है, तेका है, अब यहां पे सुक रहता है, लेकिन सुकर की एक रासी यहां पर अस्टम में पढ़ गई ठीक है यह हो गया लपड़े वाला काम सास्त्र कहता है खासकर व्रहत जातक में यह बात आई है वरामीर सहाब कहते हैं कि वरामीर के मतानुसार जब एक ग्रह दो कारणों से विरुद्धर्म होता है विरुद्धर्म कैसा एक अस्टमेस हो के असुब हो गया और यह नौमेस हो के सुब हो गया यानि एक कारण से सुब फल देने वाला हो और दूसरी कारण से असुब फल देने वाला हो तो ऐसी परिस्तिती में वागरें दोनों इस्तानों के फलों का नास कर देता है ठीक है लेकिन कुछ जो है टीका कार कहते हैं नहीं नहीं नौमेस होने से थोड़ा सुबत बचा है ठीक है और लेकिन सत्ती है कि इस निख लगे केंद्र की या किसी और दूसरे तरिकोंड का सपोर्ट लगता है जब काई जाए है कि सई दॉस्व ख्रह के सयोग से योकारी गरेए होता है लेकिन ज़ुक्त कि कुली में सनी योकरी नहीं है angry सनी औरहाने से फिन क्योंकि उसका एक भाव य girag total अस्टम इस्तान पर आके जो है है ठीक है तो समाझना समय सनी यहां यहां कभी आलिक होगे स्वाइज अगया है कि इस सच का दों कौनसे होते हैं देखो तृतार है यह हो गया थ्रिजड़ा कर गले रहा हूं हर लला लगन ले रहों है समझेने के लिए यह हो गया यह यह होना पतिफित और जैनल टिफा त ठीक है ओर यह हो गयात। ठीक है ग्यारवा इस्थान को क्या बहूते है तृत अरो स्वाति मतब्त तीसरे इन इस्थानों के तीन छे और क्यारवे इस्थान के स्वामी असुभ होते हैं अब इनका स्वामी क्या हो गया सुक्र हो गया सुक्र क्या हो गया असुभ हो गया मान के चलो यह सुक्र को और यह सुक्र को यहां पर केंद्र का दोस भी लग गया ठीक है तो केंद्र का दोस होने से लगे कर्ग लगन की कुंडली में सुक्र सुग्र होने के बाद भी दोसी हो गया ठीक है तो यहां पे क्या होगा तो यह सुक्र जहां जैसे सुक्र मानके चलो कि इसको ऐसे समझाता हूं तो यहां पे उच्चका हो गया लेकिन पाप फलत है उप्चे है और सके साथ कोई मंगर हो यहां पे और समय के साथ चंद्रमा भी हो इस अब बोले यार की बहुत चुरदार कुंड़ी में योग बन रहा है लेकिन ये जो है उप्चे आके इसको भंग कर दिया है यह माना हम बुद्ध को लेकिया लेकिन उप्चे होने से पूरे योगों कo चंद्रमां मंग ऑर मंगल के योगों को भंग कर दिया तो मेंन में बताना चाहता हूं कि लगुबाराशजीं बहुत कठेनिया रात भरबात कर सकते हैं ठीक जोपर ten बौश्ब ढऄार यहां जोपर ивать इस स्थान नहीं यह इसक्ताङ सश्थान नहीं खराब होगा लेकिन देखिये इसका एक मालिक यहां बैठा हुआ है, तो यह उतना खराब नहीं होगा, क्योंकि इसका एक मालिक यहां बैठा है, सुभ हो गया, ठीक है, इसलिए समझते पूरी जिंदगी क़ुए ख्ली टीक है, तो कहता है, कि यह इस्थान के स्वामी खराब नहीं होते हैं अब फिर से समझते हैं तो इसका मतलब है कि सनी यहाँ पिटेगा तो यह यहाँ पे सनी हानी कारक नहीं होगा, ठिक? क्योंकि तृषड्öyle अस्थान खराब नहीं है उसका स्वामी खराब है अब फिर समझे लेते हैं गुरु यहां बैठा है और चंद्रमा यहां बैठा है तो यह इस्थान खराब नहीं है यह बुद्ध खराब है इसका मालिक खराब है ठीक है अब यहां पर राहू बैठा है और यहां पर बुद्ध बैठा है तो यहां पर राहू बैठा हो या बुद्ध बैठा हो या सुक् शुक्र कहीं यहां पे बैठ जाए तो इस इस्थान को हानी करेगा क्यों क्योंकि इसका ये उप्चे का मालिक है तो इस इस्थान की हानी करेगा ठीक है क्योंकि उस इस्थान को दूसित कर देगा ऐसा समझना तो मुझे लगता है कि चार मैं लगनों से समझाया हूं एक लगन सुब होते हैं भलेव कर सद्टार्टि Pillai विस्त पृलते हैं थ awak यहां पर यहां पर मंगली को यहां में udah यह हानि में हम देखते हैं ठीक है इस कुंडली में बुद्ध सबसे खराब ग्रह हो गया और यह बुद्ध कहीं आके यहां बैड़ गया ठीक है तो भाया यह बुद्ध ने जो है अपने घर को यह पंचम भाव को उपजय कर दिया आदमी बहुत जो है उपचय हो जाएगी इसकी बु अब बुद्ध यहां पर आगया लेकिन अपने घर को देख रहा है तो अपने घर को बली कर लिया लेकिन इस इस्तान को भिगाड दिया ठीक देखो या जो लगूपालासरी समझने में बहुत समय लगता है बहुत बुद्धी लगानी पड़ती है हजारों सूत्र एक साथ जिए रहते हैं अब इसमें पढ़ लेते हैं पंड किसमें कौन त्रिकॉंण है अब बोलो के इसमें मंगल बहुत यूग करी आप कैसे बात करते ओ इसको सूप कैसे बूल रहे हैं मंगल नौमेस्ट्रिकोन होने से 30 हो गया लेकि और यहां तो मंगल को केंड्र का दोस्थ भ अस्टिमें कर ग्यां असुब हो गया तो इतना ताकतवर नहीं है गुरू मंगल से योग तो नहीं इनके सम्मन से योग बनेगा अब सबसे खराब करें अब उप्चे कौन हो गया बुद्ध उप्चे हो गया सुक्र उप्चे हो गया और सनी सबसे खराब उप्चे हो गया अब ये उप्चे हो के इसका मालिक कहीं बेठेगा तो क्या करेगा? उस इस्थान की यहां नहीं करेगा अब यह उप्चे होके यहां यहां आ जाए तो इसने इस इस्थान की समस्याएं मा की बीमारी बढ़ा देगा, उप्चे कर देगा ठीक है? रोग, रिन, बीमारी घर में सतुरता यह सबको बढ़ा देगा ठीक है? यहां जाएगा तो वैको बढ़ा देगा, यहां जाएगा तो क्या होगा? अरे भया उप्चे का मालिक उप्चे में बेठेगा तो योगकारी हो गया यह, ठीक है? सनी का यहां बेठना योगकारी हो गया और यहां बेटना यह भी योगकारी होगे, अब एक और नियम बता गता हूँ, यदि कोई त्रिषडाय अपने ही घर में बैटे, जैसे सनी यहां बैटे तो योगकारी, और सुक्र यहां बैटे तो योगकारी, और बुद्ध यहां बैटे तो योगकारी, यह नियम है, ठीक ह यदि कोई भी त्रिषडाय पती अपने ही घर में बैठता है तो वो भी योग कारी हो जाता है तो ये मैंने एक आज नियम बताया ठीक है और एक लगन और ले चलता हूँ आगया आपको कन्या लगन में भी आगया बढ़ता हूँ कन्या लगन में देखते हैँ कौन quello कोन त्रिषडाय पती सरव चलीत करने लगन में शुक्र सबसे सूब ग्रह can clean jog consumers wife neutral निईट्रल होने सचिर सबसे सगर और सनी तरिकोन होने से सूल है लेकिन इसका एक स्थान छटे में चला इए त्रिषडाय हो सबसे ज्यादा पाउरफुल यहां पहलाए तो सुक्र और बुध की युथी यहां पे कुलोई और शनी सनी में थोड़ा सा यहां त्रिजडाय होने से पापी हो गया है ठीक है अब यहां पर मंगल जो है मंगल सबसे बड़ा खतरना कोई करने लगन की कुणली में तो भाईया वो है मंगल और कहीं मंगल यहां के बैठ जाए कैसे यहां के बैठ जाए ठीक है यहां के बैठ जाए तो भाईया यह त्रिश्टाय होने से और अस्ट तो इसमें कोई दोस्त नहीं लगेगा ठीक है फिर से हम मूल मूल इस लोग में चले जाते हैं यह लिखा है सभी स्रिकोन मतलब लगन ऑ만 पूलते हैं को केंद्र भी बोलते हैं अब सर्वे त्रिकोन रहन पंचम नवम भाव के स्वामी भलेवो नेसरगीक सुलों इसुल हों त्रिकोड होने से सुब हो गए उसी प्रकार सर्वे त्रिजडाय पती जो है त्रिजडाय पती चाहे वो गुरु हो चाहे वो सनी हो या पाप वाले हो पापी ग्रह हो या सुब ग्रह हो वो त्रिजडाय पती होने से असुब हो जाते हैं अब वो क्या होता है कि यदि सनी पापगरह तुल्ला में थोड़ा सा कमत्तर मानते हैं तो इसको बीस मिनेट का तावी थक मेरा हो गया है लेकिन मन मेरा माननी रहा है मुझे लगता है कि अगाद और बार अच्छे से आपको सम्झाना चाहिए चलो मीन लगन में बताते हैं मीन लगन की कुंडिल लेते हैं अब बो इसमें त्रिकोण होका अकस्वामिय हो गया सनी ठीक है सबसे पापी हो गया और ये बार्वा तो न्यूट्रल होता है तो ये जि तो तो त्रिकोण का स्वामी मैंने पहले जोया कि यह तो नीटरल होता है तो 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 स्वामी वह गया अच्छा हो गया ...और यहां आ गया तो योग कारी हो गया यह बहुत अच्Star während of this time को ट Bye? सां़ तो ने को इन में को है that है क्योंकि अपने से घमें डेर को उसको त्रिश्डाय नहीं पाल जाएगा और यहां बेट गया तो भी त्रिश्डाय नहीं है यहां बेट गया तो भामानी करत गई इससतान चैश्टाए हो गया यहांक रूगाल है ओ चुक् Bundes यहां पर Neutral हो जाता है तो यह मंगल और गुरु बहुत ताकत-व लगने स्थ्रिक्वॅन और यह सब से प्रबल केंद्र प्रबल केंद्र होने के बड़ान प्रत क्यारान गुरुब are अब चंद्रमा यहां पे सुब त्रिकोण माना जाएगा चंद्रमा सुब त्रिकोण होगा मंगल सब से सुब होगा और गुरु होगा त्रिकोण कहला है ठीक तो भाईया यह जो है इस लोग 22 मिनट का मैंने समझाया है बड़ी मेहनत लगती है बहुत सारे प्रश्ण रह गए होंगे कई लोगों को समझ में आया होगा और कई लोगों को समझ में नहीं आएगा देखो आपको बाजार में पैसे लेके लगुपारसरी सिखा रहे हैं इतना पैसा लाओ वेबनार करेंगे पैसा जमा करो मैं आपको फिरी में सिखा रहा हूं ठीक है कोई यह दी प्रस्ण तो याँ पर चेह C는지 सोब होगा तो बलई को यहां पर केंदर्का कर दोज भी लगेगा तो वाव भाली शुक्र नौमेज लेकिन थोड़ा सा केंदर्धर्वत्त यहां पर लगेगा लेकिन सुक्र यहां पर शोफ हो गया अब देखते हैं कि यहां पर जो बुद्र है यह तो थोड़ा सा दोसी हो गया कैसे फल देगा मिस्त्रित फल देगा आधे इसके देगा आधे इसके आपने देखा कि जीवन में हमें इसके उतार चड़ा हैं कभी अच्छे कभी बुरा अब देखते हैं इसमें कौन है वो त्रिजडाय गुरू इसमें सबसे खराप करा हो गया क्योंकि ये निउट्रल होने से गुरू जहां बैठेगा कंकुम लगन की कुंडली में बाजा बाजा आएगा और ये मंगल यहां पर त्रिजडाय हो गया क्योंकि केंद्र का दोस्ट इसको नहीं लगता है तो ये उतना पापी नहीं है मंगल यहां पर उतना पापी नहीं है जितना की गुरु है गुरु सबसे बड़ा त्रिजडाय पती हो गया उपचे हैं हमें में तीन प्रकार का है सबसे पहला तीसरा उपचे फिर छटा उपचे फिर ग्यारवा उपचे सबसे बली उपचे होता है सबसे ज़दा कष्ट देने वाला होता है ठीक है और तीन उप्चे विता दी अब मकर लगन की कुंडली में हम देखते हैं कौन हो गया उप्चे मंगल उप्चे हो गया और मंगल का एक स्वामी इसको केंदर का दूस नहीं लगता है ठीक है तो भाईया यह मंगल बहुत तेज दी उप्चे हो गया पापी हो गया गुरू गुरु इबारवर निउट्रल होने से यह भी भेंगर तेज हो गया ठीक है लेकिन तेज कों है टेज यहां पे यही होगा क्योगी केंदर का दोस्थ नहीं लगेगा इसको तो यही होगा खज़िया इसके बाद उप्चय हो गया बुद यार उतना तेज उप्चय नहीं है उतना पापी नहीं क्योगी इसका एक रास्यां सुब में आ गई भया है तो फाइनली इस कुंटली में सबसे खतरनाक कौन जगरे होगा मेरे हिसाब से गुरू होगा क्योंकि इसको आदा सुबत मिल गया केंदर का दोचा नहीं लगने से ठीक है तो फिर गुरू ज्यादा इसमें खतरनाक होगा ठीक है त्रिकोन में ये सुक्र सुभ है और यहां पे भी ये सुभ है तो भाईया इसको सक से ज़्यादा सुभ हो गया सुक्र और इसमें जो बुद्ध है थोड़ा सा दोसी हो गया यहां पे त्रिजडाय होने से तिक और सनी धनेस न्यूटरल होने से सनी लगनेस होके योगकारी हो ऐसे समझना और यह मारक हो गया यहान परो केंड्र के होने से चंद्रमा नियूटरल लोगए ना सुप नासुप और यह कैसा अश्टमेस अणद्रमा और सूर को दोस्त नहीं लगता लेकिन बहुत ज़ादा पीडित होते हैं इनको लगता है तो यही लग उपरा सरीका इस लोक नमबर अच्छे मैंने अपनी यथा बुद्धी ठीक मैं यता बुद्धी से लिए भूल रहा हूं क्योंकि भाईया मैं भी आपके जैसे ही लंगड़ा आदमी हूं ठीक है दीरे से समझता हूं बताता हूं लंगड़ा आदमी कैस सब कुंडली में घलत सलत व्याक्या करोगे ठीक है और दर्सकों को फिर अपने जातकों को उल्टा सीधा फलित दोगे तो यह मैंने समझाया है साधरन बुद्धी से अब दर्सकों के ऊपर है कि वह अपनी प्रसिकिरिया लिखे कि साहाब ये छटवा इस लोग मेरे को पले पड़ा कि नहीं पड़ा देखो मैंने जितनी ताकति सब समझा दिया फिर एक बार गुल लेता हूं तीसरा ग्यारवा और तीसरा छटा और ग्यारवा के पती पापी पती मतलब पती मतलब उनके मालिक पापी है ठीक है यहां पर जैसे धनू लगन की कुंड़ी में तो सुक कोर्ण यहां पर बैठाइब तो मतलब नहीं कहले गाना तीक है सुकुर पाम पी जैसे सुक्र दूंनीच पापी हो गया लेकिन प्टयां बिखना जीसे कोई और मिख्र हैहां तो राहू लाभेस हो गया है ग्यारवे घर को कोई पाप पापी नहीं बोलते हैं वैसे ही यहां पर युदि सुक्र बेट गया तो तीसरा घर पापी नहीं उसका मालिक पापी है जो पती ना तिस्डाय पती वो मालिक है तो राहू यहां बेट गया तो कोई दिक्कत नहीं है पतनी के प्रति इसका जो संगर्स हो बढ़ा जाएगा ठीक है ?ठीक कैष्ट लुग पतनी पर देखते रहते हैं पत्नी की ही इंटेलिजनस करते रहते हैं ठीक है ? और बड़े जगड़ा जयदा करते रहते हैं ठीक है ? तो तीसरा इस्थान खराब नहीं होता छटा इस्थान खराब नहीं होता ग्यारा इस्थान खराब dog 봐 उसकेaboutिस स्वामी खराब नहीं थीएं लगनेश को कीद्र प्लवॉन पंचम हों पंचम से जाधा नवम त्रिकोन बलवान है उसी तरीके से तीसरे त्रिकोन असुब है त्रिकोनेस मतलब तर्तियेस से जासा तर्तियेस से ज्यादा असुब सस्टेस है और सस्टेस से ज्यादा असुब एकादसेस है लाभेस है ठीक है और तीसरा छटे इस्थान पे बैठे ग्रह कभी भी हानि नहीं होते यदि कोई गरत तीसरे इसथान का माली करती में भीट जाए चटे इसथान का माली कर छटे में भीट जाए गयार्वए का माली के घ्यार्वे में ही भीट तो य orange देएगंगे यह होगया भए लुपार असरी एक रचटवाइश लोग जिसे से लगता है की थोड़ा थोड़ा आपको पल्ले बढ़ा हो गाक कि मैंने अच्छे से बताना था सब बता चुका हूं इसमें मैं जरूर आप लोगों से कमेंट चाहूंगा कि भ объяс ये मेरे लोगा इसके बाद में मैं सात्वा बताने का प्रयास करूँगा जो लगुपारसी मार्केट में बोलते हैं कि हमको इतने पैसे दो तब हम सिखाएंगे देखो मार्केट में कोई भी आदमी आपको पावर पॉइंट में इस तरीके से नहीं सिखा सकता ऐसा मैंने कोई भी वीडियो न लगेगा आज अच्छा लगे तो आप लोग कमेंट जरूर लिखिए यह बड़ी मैनत लगती इसमें अगला जो इस लोग है आप सात्वा नंबर हम जो इस लोग है वो बताऊंगा और तो और जातक तक तक तो में पेज नंबर 17 में इस पस्ट लिख दिया कि तीसरा इस्थ इस्थान के मालिक भावेज वो पापी है उन इस्थान वह इस्थान पापी नहीं यह बहुत काम की चीज़े फलित में जनली हम लोग क्या बोलते हैं कि तीसरी स्थान में सट्रूर बैठने से कोई खराब नहीं हो जाता है समझें उसका मालिक से टच कर लें वहां भावेज भी बैठा हो तब बहुत दिक्कत इतना बोलके मैं अपने वाणी को विराम देता हूं और उमीद है कि यह छोटा सा प्रयास इस लगू पार शरी का इस लोख नंबर छटवा आपको पसंद आया होगा ठीक ह हरी कृष्ण